दी, मुझे ना आपसे एक बात पूछनी है।
हाँ पूछो।
December के लास्ट वीक में ना पंजाब में और पंजाब से बाहर कुछ लोग ना ना शादी करते हैं, ना कुछ एंजॉय करते हैं, पार्टी वार्टी कुछ नहीं करते। और मैंने सुना है इन दिनों में कोई शहीद भी हुआ है।
हाँ ज़रूर, मैं तुम्हें बताती हूँ। December का महीना, जैसे कि तुमने पूछा कि December के ये आखिरी हफ्ते में क्यों पंजाबी और पंजाब के बाहर के लोग सेलिब्रेट नहीं करते हैं ना, पार्टीज़ वगैरह नहीं करते, शादियाँ नहीं होती इस हफ्ते में। ये इसलिए क्योंकि जो सिखों के दसवें गुरु थे Guru GoBind Singh Ji, इस December के आखिरी हफ्ते में उन्होंने अपना सरबंस वार दिया था। 20 December से लेके 28 December तक इसे शहीदी हफ्ता माना जाता है। 20 December को Guru GoBind Singh Ji ने अपना अनंतपुर साहिब का किला छोड़ दिया था। अनंतपुर साहिब का किला वो था जहाँ पर Guru GoBind Singh Ji अपने परिवार के साथ रहे हैं। वहाँ पर उनके साहिबजादे जो उनके चार बेटे थे Guru GoBind Singh Ji के, उनका बचपन बीता है वहाँ पर। वो अनंतपुर का किला उन्होंने छोड़ा 20 December को। और किला छोड़ने के बाद जब वो आगे बढ़े तो 21 December को परिवार बिछड़ गया था सरसा नदी के किनारे। सरसा नदी जब वो पार कर रहे थे तो नदी में इतना तेज़ तूफान आया जिसकी वजह से परिवार तीन हिस्सों में बट गया। माता गुजरी जी, जो Guru Gobind Singh Ji की माता जी थी, वो Guru Gobind Singh Ji के छोटे बेटों के साथ, बाबा जोरावर सिंह जी और बाबा फतेह सिंह जी के साथ वो अलग हो गए। Guru Gobind Singh Ji अपने बड़े बेटों के साथ, बाबा अजीत सिंह जी और बाबा जुझार जी सिंह जी के साथ वो अलग हो गए। और माता साहिब कौर जी और माता सुंदर कौर जी, जो कि साहिबजादों की माता जी थे, वो अलग हो गए। ऐसे करके परिवार जो था तीन हिस्सों में बट गया। परिवार विछोड़ा हम इसको बोलते हैं, जो कि 21 December को हुआ था। उसके बाद मतलब वो एक ऐसा समय था जिसके बाद एक माँ अपने बच्चों को कभी नहीं देख पाई, उनसे कभी उस समय के बाद कभी दोबारा मिल नहीं पाई उनसे। 22 December को Guru Gobind Singh Ji के जो बड़े साहिबजादे थे, बाबा अजीत सिंह जी और बाबा जुझार सिंह जी, वो चमकौर के युद्ध में शहीद हो गए। चमकौर का युद्ध सबने सुना ही हुआ है। चमकौर की गढ़ी में जो युद्ध हुआ था उसमें लड़ते हुए दोनों साहिबजादे शहीद हो गए, जिस वक्त उनकी उम्र बहुत कम थी। उसके बाद 23 December को जो युद्ध में बाकी सिंह जो उनके लड़ रहे थे, Guru Gobind Singh Ji के जो बहुत अजीज़ उनके थे, बहुत ख़ास जो उनके साथ के सिंह थे, साथी थे, बहुत सारी शहीदी 23 December को हुई। 24 December को बीबी हरशरण कौर, जो कि Guru Gobind Singh Ji के साथ ही हुआ करते थे, जो सिंह चमकौर के युद्ध में शहीद हो रहे थे, वो उन जो घायल हो रहे थे उनकी सेवा करते थे, उनकी मरहम पट्टी करते थे, और जो शहीद हो जाते थे वो उनके शरीर को उठाकर उसको मुखाग्नि देते थे, उनको अंतिम विदाई दिया करते थे बीबी हरशरण कौर। जब मुग़लों को ये बात पता चली कि बीबी हरशरण कौर ये सब काम कर रहे हैं, तो उन्होंने पहले तो बीबी हरशरण कौर ने बहुत बहादुर बहादुरता के साथ उनके साथ युद्ध किया मुग़लों के साथ, और जब वो घायल हो गई युद्ध में तब उनके जीवित शरीर को ही मुग़लों ने उसी अग्नि में भेंट कर दिया जिस अग्नि में वो और सिंहों को मुखाग्नि दे रहे थे। ऐसे करके 24 December को बीबी हरशरण कौर जी भी शहीदी पा गए। उसके बाद 25 और 26 December को गुरु गोबिंद सिंह जी के छोटे साहिबजादे बाबा जोरावर सिंह जी और बाबा फतेह सिंह जी, उन्हें सूबे की कचहरी में पेश किया गया। जब सूबे की कचहरी में उन्हें बुलाया गया तो वहाँ पर जो उनके अंदर आने के लिए जो गेट रखा गया था वो इतना छोटा रखा गया था ताकि वो अपना सिर झुकाकर उनके आगे आए। लेकिन गुरु गोबिंद सिंह जी के जो साहिबजादे थे उनकी उन्हें जो शिक्षा मिली हुई थी अपने गुरु पिताजी से, अपने दादाजी गुरु तेग बहादुर जी से, वो ये थी कि कभी भी अधर्म के आगे झुकना नहीं है। उन्होंने अपने धर्म को ऊपर रखा और अपनी शिक्षा को महत्व देते हुए उन्होंने सिर नहीं झुकाया, कदम आगे बढ़ाकर वो कचहरी के अंदर गए। और जब उन्हें वहाँ पर जाकर धर्म बदलने के लिए कहा गया तो उन्होंने साफ मना कर दिया। उन्होंने मौत स्वीकार कर ली लेकिन उन्होंने अपना धर्म नहीं बदला। जब उन्होंने अपना धर्म नहीं बदला, बहुत सारे उनको लालच दिए गए कि अगर तुम आप अपना धर्म बदल लोगे तो तुम्हें राजाओं की तरह जीवन मिलेगा, ठाट बाट सब कुछ। लेकिन उन्होंने कहा कि नहीं, अगर जो उनकी शिक्षा थी, उन्होंने कहा कि अगर मेरे दादाजी शहीद हो सकते हैं धर्म के खातिर, मेरे उन्हें वहाँ पर पता लगा कि उनके बड़े भाई भी शहीद हो गए हैं, तो तब उन्होंने कहा कि हम हार नहीं मानेंगे, हम अपना धर्म नहीं छोड़ेंगे। उसके बाद में उन्हें सज़ा सुनाई गई कि उन्हें जीवित ही Sirhind की दीवारों में चिनवा दिया जाएगा। तो 27 December को दोनों छोटे साहिबजादों को, जिनकी उम्र शायद 7 और 9 साल थी, तो उन्हें जिंदा ही दीवार में चिनवा दिया गया। बहुत ही बेरहमी के साथ उन्हें, जब उनका दीवार में चिने जाने के बाद जब उनका सांस लेना मुश्किल हो गया, तब वो बेहोश होकर गिर गए और दीवार टूट गई। और जब दीवार टूटी तो उन्होंने देखा कि उनकी सांसें अभी भी चल रही थी। उस वक्त उन्होंने, जो वहाँ के कसाई हुआ करते थे, उन्होंने बड़ी बेरहमी के साथ उन उनका गला काट कर उन्हें मार दिया गया। ऐसे गुरु साहिब जी के छोटे साहिबजादों ने भी शहीदी पाई। उसके बाद 28 December जो इस शहीदी दिहाड़ों का आखिरी दिन माना जाता है, दीवान टोडरमल जो कि गुरु जी के सेवक थे, उनसे बहुत प्रेम करते थे, जो उन्होंने आ, माता गुजरी जी, जब उन्हें पता लगा कि छोटे साहिबजादों को दीवार में चिनवा दिया गया है और वो शहीदी पा गए हैं, उसके बाद माता गुजरी जी ने भी वहाँ पर अपने प्राण त्याग दिए और वो उनके साथ साथ ही फिर दीवान टोडरमल ने उस वक्त माता गुजरी जी और दोनों छोटे साहिबजादों का वहाँ पर संस्कार किया। उन्होंने ज़मीन वहाँ पर उनसे मुग़लों से खरीदी, जिस ज़मीन पर उन्होंने माता जी और छोटे साहिबजादों का संस्कार किया। तो ये एक सिख धर्म की एक ऐसी ऐसा समा है, ये एक हफ्ता जो शहीदी हफ्ता माना जाता है, ये एक ऐसा समा है जिसे याद करके हम चाहे एक बार उस बारे में सोचे, चाहे सौ बार सोचे, जितनी बार भी हम सोचते हैं तो हमारे रोंगटे खड़े हो जाते हैं। इसीलिए यही रीज़न है कि जो तुम पूछना चाह रहे थे कि क्यों इन इस हफ्ते में हम सेलिब्रेट नहीं करते। अगर जिस धर्म में इतनी बड़ी शहीदी हो सकती है, जो इतना Guru GoBind Singh Ji अपना पूरा परिवार अगर हमारे लिए, हमारे धर्म के लिए, हमारे लिए अगर वो अपना परिवार वार सकते हैं, तो फिर एक हफ्ता मैं मानती हूँ कि बहुत ही छो, छोटा समय है कि हम उनके लिए, उन्हें याद करके कुछ कर पाएँ। ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਕਾ ਖਾਲਸਾ, ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਕੀ ਫਤਿਹ। ਵੀਡੀਓ ਬਣਾਉਂਦੇ ਹੋਏ ਜੇ ਮੇਰੇ ਤੋਂ ਕੋਈ ਗਲਤੀ ਹੋ ਗਈ ਹੋਵੇ, ਜੇ ਸਾਡੇ ਤੋਂ ਕੁਝ ਵੱਧ ਘੱਟ ਬੋਲ ਗਿਆ ਹੋਵੇ, ਤਾਂ ਉਹਦੇ ਲਈ ਮੈਂ ਸ਼ਮਾ ਦੀ ਜਾਚਕ ਹਾਂ। ਤੇ ਵੱਧ ਤੋਂ ਵੱਧ ਇਸ ਵੀਡੀਓ ਨੂੰ ਸ਼ੇਅਰ ਕਰਿਓ ਤਾਂ ਕਿ ਜਿਹੜੇ ਵੀ ਲੋਕ ਜਾਂ ਇਸ ਹਫਤੇ ਬਾਰੇ, ਜਿਹੜੇ ਸ਼ਹੀਦੀ ਹਫਤੇ ਦੇ ਬਾਰੇ ਨਹੀਂ ਜਾਣਦੇ, ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਵੀ ਨੌਲੇਜ ਮਿਲ ਸਕੇ। Thank you so much for watching.